हैदराबाद में एक महीला डॉक्टर से गैंग रेप करके जला कर उसकी हत्या कर दी गई इस जगन्य घटना ने एक बार फिर साल दो हजार बारा के निर्भ्या गैंग रेप की याद दिला दी हैदराबाद की महीला डॉक्टर प्रेंका रेडी के साथ जो कुछ हुआ उसके पूरा देश गुस्से में है आज सुभह से एक अकेली लड़की संसत भवन के पास सड़क पर बैच कर अपना विरोजत आ रही है इस लड़की से जब सवाल किया गया तो उसने कहा कि कल मैं भी जलूंगी लेकिन मैं लडूंगी मैं उमीद नहीं कर रही कि कोई और मेरे नहां धरने पर बैठेगा अनुदूबे नाम की लड़की संसत भवन के पिछले गेट पर सुभे से शांती से बोट लेकर बैठी थी जिस पर लिखा था वाय आई कैननोट फिल सेव इन माई हों इंडिया यानि मैं अपने घर भारत में सुरक्षित क्यों नहीं हूं जब लड़की से पूछा गया कि वह यहां क्यों बैठी है तो उसने कहा सुभे साथ बजे से बैची हूं निर्भया हो गया कठुआ हो गया छोटी बच्चियों का रेप हो रहा है आज वो लड़की जली है कल मैं भी जल जाओंगी लेकिन मैं लड़ूंगी अब डरने का मन नहीं करता अब मन भर गया है लड़की ने आगे कहा मेरे साथ कोई नहीं जुडा तो भी यहीं अकेली बैठी रहूंगी मैं किसी से मेरे साथ जुडने की उमीद भी नहीं करती मैं ओफिस नहीं गई पापा ममी को भी नहीं बताया कि मैं यहां बैची हूं मैं बहुत लड़की ने आगे कहा जवाब सरकार देगी सांसद देंगे इसलिए सांसदों से मिलने और उन से सवाल पूछने यहां आई हूं किसी को कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है बता दे कि संसद भवन के पास बैठी लड़की को दिल्ली पुलिस ने हटा दिया है पुलिस ने लड़की से कहा कि जंतरमंतर जाकर परदर्शन करो इससे पहले पुलिस ने लड़की को चाय बिस्किट भी दी यहां एक सबसे बड़ा सवाल यह भी उठता है कि क्या इस अकेली बेटी से पुलिस इतना डर गई कि उसे जबरन वहां से हटा दिया गया बता दे कि हैदराबाद में 22 साल की महिला जॉक्टर रोजाना की तरह ड्यूटी पर जा रही थी लेकिन बुदवार को रास्ते में उसकी स्कूटी में पंचर हो गया और वहां रुक गई इसके बाद महिला ने अपनी बेहन को फोन करके बताया कि स्कूटी खराब हो गई है मुझे बहुत डर लग रहा है बाद में महिला के साथ गैंग रेप होता है और उसे जला कर मार दिया जाता है पुलिस को महिला का शव जली हुई हालत में हाइवे पर ब्रीच के नीचे मिला था ऐसे ही लेटेस को ब्रेपाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाल